अन्तिता आखिरकार वो घड़ी आही गई जिसका हम सभी को बेसबरी से इंतिजार था नमस्ते दोस्तान कैसे हैं आप लोग उन्हें भी और हमें भी उन्हें इसलिए ताकि वो कुछ कर सके कुछ ऐसा और हमें इसलिए ताकि हम बजा सके इनका बाजा तो भाईया देर ना करते हुए मेरे प्यारे प्यारे सरातनी दोस्तों आएए शुरू करते हैं जिहां खुले आम बोलती हूँ हमारे प्यारे शिकार का पॉसमोटम यह बात 5 जुलाई 2014 की है ध्यान से सुनिये एक विमान इराक से नई दिली के हवाई अड़े पर लैंड करता है ध्यान से सुनिये वीडियो को लाइक कर दीजे अभी और हाँ यह देश ततकालीन विदेश मंतरी सुर्गिय सुश्मा सुराजी के सम्मान में नतमस्तक हो जात है क्या खास था उस विमान में जानते हैं अभी तक आपको इस वीडियो का विशय नहीं समझ माया होगा वीडियो को अंत तक देखे लाइक का बटन दबा दे और ध्यान से सुनिये दोस्तों उस विमान में थी हमारी 46 सिस्टर्स यानि की नर्सिंग स्टाफ जिनहें ISIS ने क 183 अन्य भारतिये भी आए जो इराक में फस गए थे इस एक बड़ी उपलब्धी पर देश के फिल्मी ये बॉलिवुड या फिल्मी बानों ने एक फिल्म बनाई और लीड ड्रोल में थे सल्मान चचा देखिए फिल्म आपने चलिए मैं आपको शायद फिर से बता देती ह हूं फिल्म का टाइटल था टाइगर जिंदा है मैं आपको असली प्लॉट बता चुकी हूं अब जरा ध्यान से इस फिल्म का प्लॉट सुनिए फिल्म में बताया गया था कि टाइगर यानि की सल्मान खान चालिस नर्स की जान आतंकियों से बचाता है जिसमें 25 भारतिये और 15 पाकिस्तान नर्स होती है फिल्म में बताया गया है कि रॉव एजिंट टाइगर नर्स को बचाने के लिए इराक जाता है और अकेले अपने दम पर वो नर्सों की जान बचाता है कि फिल्म में सल्मान चाचा रॉव के एजिंट बने थे जो ये मिशन काकी पाकिस्तान के खूविया एजिंपी एजिंट थी याद है ना Anda भू ये कुछ चाहर कुछ कुछ याद आ रहा होगा उसे काक से पाकिस्तान एजिंट थी उनके साथ मिलकर ये पूरा काम करते हैं भान्वूर्ड ने Creative Liberty के नाम पर पाकिस्तान के साथ फिर से भाई भाई और भाई चारा का राग अलापा जबकि दोस्तों हकीकत में तो इस मिशन में किसी दूसरे देश के खूफिया एजेंट की कोई तुक ही नहीं समझ में आती है अब जब इस मिशन में कोई दूसरे देश का फसा ही नहीं तो पाकिस्तान का एजेंट क्यों पहले तो ये बताओ अब कि पाकिस्तान की नरसे भी कहीं जाती है क्या आचा पाकिस्तान के पास भी कोई खूफिया एजेंसी है क्या चलो होगा केर आप कहेंगे कि ये वाली परताल आज क्यूँ? क्यूंकि बेवक्त हम कुछ करते नहीं तो भैया यह फिल्म बनाई थी यश्राज फिल्म में और इसे कहा कि यह फिल्म हमारी स्पाई उनिवर्स की दूसरी फिल्म है फिर इस यश्राज फिल्म ने बनाई वार और अब बनाई है पठान तो पाकिस्तान प्रेमी इस फिल्म प्रोड्यूसर की स्पाई यूनिवर्स की आने वाली फिल्म को बॉयकॉट करने का एक जन्यून वजह तो हमने दे ही दिया है आपको क्या करें अकॉर्डिंग टू अब्दुल इसी के तो पैसे मिलते हैं मुझे यही बोलते हैं आप चलिए चलिए अब चलते हैं दूसरी वजह पर जिसके लिए आपको इस भानबूट के सबसे बड़े भाड़ की फिल्म देखने की कोई आवश्यक्ता है ही नहीं अच्छा एक बात बता है कि एक फिल्म और उसके ट्रेलर का क्या रिष्टा होता है चलिए सवाल को और आसान करते हैं कि फिल्मों के ट्रेलर क्यों बनाए जाते हैं बताई बताई आप इस पूझ रही हूं इस आसान से सवाल का आसा उत्तर है कि फिल्म को लेकर एक साइट्मेंट बनाने के लिए देखते हुए मन में कई सवाल आने चाहिए जैसे सीन कितने इकमाल है इसका प्लॉट क्या होगा कहानी क्या होगी क्या एक्षिन है ब्ला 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 लेकिन पठान का ट्रेलर देखने के बाद दस में से दस लोग इस फिल्म का प्लॉट और स्टोरी लाइन लिख सकते हैं जनाने वाला अंदर से एकदम सनातनी होगा जिसकी लुटिया डुबाने में हमारे साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़ा है या फिल्म कोई जल्दी घर वापसी की खबर देनी वाला कोई मजहबी क्यारेक्टर्स के नाम से लेकर फिल्म का प्लॉट और सारे सिग्रेशर जिन्दा को लेकर कर लेते हैं जो ध्यान से सुनिएगा लाइक कर दीजेगा जो सबसे वड़ी वज़ा हो सकती है आपके इस फिल्म को पूरी तरीके से बॉइक कॉट करने की फिल्म की प्लॉट बताती है कि हिंदुस्तान पर हमले करने वाले कोई आतंकी संगठन नहीं है बलकि ठेके पर काम लेने वाले ठेकेदार हैं टेंडर वाले जैसे आतंकी संगठन जैसे अब बिजनिसमेन है और वो खुझ से बंबारूद नहीं चलाते हैं अब वो ठेके पर काम देते हैं क्या बात है ना आतंकी संगठनों के लिए इतना बड़िया कवर कहीं देखा है अब सच के धमाकों के बाद आपको लललन टॉप यह भी बता सकता है कि फलांग खबर की हमने जब बरताल परताल की तो पाया कि यह धमाका अलकाइदा या ISIS ने नहीं एक धमाकों के टेंडर लेने वाली कमपनी ने किया था क्या आपने ध्यान दिया दोस्तों कि हमने न नंगे हीरो हीरोईनों की बात की और न घटिया VFX की वो सब सेकेंडरी है प्राइमरी है नियत जो इस फिल्म की है खराब बाकि जो वज़ा हमने नहीं बताई वो आप बताईए कमेंट बॉक्स में जिम्मा बराबर का है भाई मैं मैंने तीन-चार वजह बता दी आपको इस फिल्म को पूरी तरीके से बॉइकॉट करने की आप तीन-चार वजह अपने बताए और आप हां आपके बगल में जो बैठे है वो आप अपने वजह बताएं मुंबई वाले अपने वजह बताएं और अमारे बिहार के निवासी आप अपने अपने वजह बताएं आज हम कमेंट बॉक्स में सिर्फ और सिर्फ यही जानेंगे कि सब के अपने अपने क्या वजह है इस फिल्म को बॉयकॉट करने की देखे पहली वजह तो मुझे पता है कि अपने खान चचा जो है वो खताई पसंद नहीं आते हैं कि हमें प इतना बैटना है कैसे वाट्स अप चाट की वह एडमें रह चुकी है यह सब तो हमें पता ही है बाकि फिर भी मैं ज्यादा खुलासा नहीं करूंगे इस वीडियो में भाई आपको भी होंवग दिया है आप लोग अपने होंवग कीजिए मैंने अपना कर दिया है तो पस कम वाने मत्र